Hi students, welcome back. हम लोग आज एक्सरसाइज 8.3 का क्वेश्चन नंबर 4 और 5 सॉल्व करेंगे। क्लियर? चलिए देखते हैं। क्वेश्चन है, if tan A is equal to cot B, prove that A plus B is equal to 90 degree. आपको प्रूव करना है कि A plus B कितना हो रहा है, 90 डिग्री, है ना। तो देखिए सॉल्यूशन इसका किस तरह से बनेगा। तो कल हमारे पास जो कंडीशन दिया वो दिया हुआ है tan A is equal to cot B, ये गिवन है ना। देखिए अब हमें क्या कर सकते हैं, दो इधर tan है उधर cot है, या तो इधर tan लाने का कोशिश कीजिए या इधर cot लाने की कोशिश कीजिए, है ना। देखिए a है तो क्या हम इसको ऐसा लिख सकते हैं, देखिए cot 90 minus a क्या लिख सकते हैं इसे, देखिए cot 90 minus theta is equal to tan theta, है ना। थीटा यहाँ पे a है, क्लियर है ना। तो cot 90 minus theta is equal to tan a, यानी कि हम लोग लिख सकते हैं tan theta. Clear है। चलिए यहाँ पे हो गया आपका cot b, ये cot cot cancel हो जाएगा, क्या हो जाएगा 90 minus a is equal to b, तो 90 is equal to क्या हो गया b plus a। थोड़ा सा आप अरेंज करके बोल सकते हैं a plus b is equal to 90 degree, proved. Clear है ना, बहुत इजी था। चलिए क्वेश्चन नंबर 5 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 5 हमारा है, if sec 4a is equal to sec 4a is equal to cosec a minus 20 degree, where 4a is an acute angle, find the value of a। Clear है। देखिए यहाँ sec है और यहाँ cosec है, सेम इसी तरह जो ऐसा यहाँ पे किए, तो क्या हम इसे इस टर्म को देखिए ऐसा लिख सकते हैं, cosec 90 minus 4a, क्या लिख सकते हैं, देखिए cosec 90 minus theta sec theta. Clear है ना। चलिए तो क्या हो जाएगा यहाँ पे cosec a minus 20 degree. Clear, ये cosec और ये cosec cancel हो जाएगा, क्या बचेगा 90 minus 4a is equal to a minus 20 degree, है ना। तो क्या हो जाएगा देखिए minus 4a minus a is equal to minus 20 और माइनस 90, तो यहाँ पे हो जाएगा minus 5a is equal to minus 110, a is equal to 110 upon 5, इसे कैंसिल कर दीजिए, 5 2 ज़ा 10 और 5 2 ज़ा 10, a is equal to आएगा 22 डिग्री। क्लियर है। तो ये था स्टूडेंट्स क्वेश्चन नंबर 4 और 5 का सॉल्यूशन। अब हम लोग बनाते हैं क्वेश्चन नंबर 6।